दोस्तों आज की video में हम डिस्कस करने वाले हैं कि अगर हम इंट्राडे ट्रेड कर रहे हैं और intraday trading में अगर हम मार्केट को टाइम करें और साथ में समय की बाउंडेशन तो है ही, और मार्केट को टाइम ना करें तो क्या डिफरेंसेस आएंगे ट्रेडिंग के अंदर और किस तरीके से मार्केट के अंदर प्रॉफिट एंड लॉसेज आएंगे, उसके बारे में दोस्तों आज की video में हम बात करेंगे कि टाइमिंग करने से क्या होगा और टाइमिंग ना करें तो उससे क्या होगा। टाइम करने का मतलब यही है कि हम ये सोच रहे हैं कि बाजार इस लेवल से ऊपर जाएगा और यहाँ हमें प्रॉफिट बुकिंग करनी है, और ना टाइमिंग का करने का मतलब यह है कि जब बाजार जाएगा तब प्रॉफिट बुक कर लेंगे, हम टाइम नहीं करेंगे, हमें नहीं पता मार्केट कब जाएगा, that's it. तो अगर हम इन दोनों को थोड़ा सा कंपेयर करें और सिर्फ हम Nifty 50 का एग्जांपल लेंगे उसके हिसाब से करें तो क्या रिजल्ट हमें मिल सकता है, तो इसके बारे में दोस्तों बात करेंगे आज की video में। तो चलिए सीखते हैं, समझते हैं और ये देखते हैं कि intraday trading में इसके ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है Anmol Mittal. पीछे आप देख रहे हैं कि मैंने एक चार्ट ओपन करके रखा है। अब ये चार्ट है Nifty 50 का। अब इसके ऊपर देखिए intraday trading की जा सकती है, फ्यूचर एंड ऑप्शंस ट्रेड कर सकते हो आप, etf ट्रेड कर सकते हो और बहुत सारी चीजें कर सकते हो। और सिर्फ Nifty 50 ही क्यों, बहुत सारी चीजें आपके पास अवेलेबल है, जैसे कि आपके पास स्टॉक्स अवेलेबल है, वहां आप ट्रेड कर सकते हो। बहुत सारी चीजें अवेलेबल है जिसमें हम ट्रेडिंग डिसीजन ले सकते हैं और अपना काम कर सकते हैं। तो बेसिकली दोस्तों हम क्या बात कर रहे हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं कि आज पूरे दिन मार्केट बिल्कुल साइडवेज रहा, कोई खास मोमेंटम नहीं था। लेकिन हम फिर भी अगर हम बात करें कि अगर हम मार्केट को टाइम करना चाहें, हम सोचे जी यहाँ खरीदे यहाँ बेचे, यहाँ बेचे यहाँ खरीदे, यहाँ खरीदे यहाँ बेचे, अगर हम ये करने जाए तो ये 100% कभी भी मार्केट में सही नहीं होगा। आप कभी ना कभी तो गलत होंगे और कभी ना कभी आपको लॉसेस बुक करने ही पड़ेंगे। तो अगर हम मार्केट को टाइम करते हैं तो एक छोटी सी चीज लगाकर देखते हैं तो क्या इसका इंपैक्ट पड़ने वाला है, और मार्केट को टाइम अगर हम ना करें तो उसका क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है। इस चीज को दोस्तों समझने के लिए हम यूज कर रहे हैं स्ट्रीक का। तो दोस्तों इसको समझने के लिए हम एक बार स्ट्रीक का यूज कर रहे हैं और इसको एक बार समझने की कोशिश करते हैं कि क्या इंपैक्ट पड़ सकता है और क्या इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं एक स्ट्रेटेजी डेवलप करूंगा, ठीक है, क्रिएट स्ट्रेटेजी पे क्लिक करूंगा और यहाँ पर एक स्ट्रेटेजी बना रहा हूं, ठीक है। और यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूं कि ऐड में मैंने सबसे पहले ले लिया है Nifty 20। Nifty 20 दोस्तों मैं इसलिए ले रहा हूं क्योंकि Nifty को हम डायरेक्ट बाय तो कर नहीं सकते, या तो फ्यूचर एंड ऑप्शंस लेना पड़ेगा, आ, उसके थ्रू करना पड़ेगा, या फिर हम etf के थ्रू कर सकते हैं। तो मैं Nifty 20 को एक बार कंसीडर कर रहा हूँ। तो यहाँ मैंने Nifty 20 को ऐड कर लिया, ठीक है। अब Nifty 20 में दोस्तों कई बार क्या होता है कि ट्रैकिंग एरर थोड़ा सा होता है, ऐसा नहीं है कि प्योरली एक्यूरेट है, लेकिन बहुत ज़्यादा खराब रिजल्ट भी आपको नहीं देगा, तो ये सोच के चलिए। तो मैंने Nifty 20 पे मैं यहाँ ट्रेड कर रहा हूँ। टाइम फ्रेम मैंने रख लिया है 5 मिनट का। छोटी सी मैं कंडीशंस यहाँ पर लगा रहा हूँ। कंडीशन क्या है कि जो क्लोज प्राइस है जो क्लोज प्राइस है, जब वो किसी एक मूविंग एवरेज के नीचे आएगा, मूविंग एवरेज के नीचे आने का मतलब है थोड़ा सा सस्ता होगा, तब हम Nifty को खरीदेंगे। तो यहाँ पर क्लोज प्राइस लोअर देन, और यहाँ पर मैं लगा रहा हूँ मूविंग एवरेज, ये देखिए, ठीक है, ट्वेंटी की मूविंग एवरेज मैंने यहाँ लगा ली और उसके ऊपर मैंने ऐड कर लिया। सिंपल सी कंडीशन है। और यहाँ पर मान लेते हैं कि हम मार्केट को टाइम कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर हम मार्केट को टाइम कर रहे हैं तो Intraday trading के लिए दोस्तों हम काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने क्या करा है कि यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा रहे हैं हम कि भाई मार्केट अगर हमारे अगेंस्ट चला गया तो हम 0.5 परसेंट पे बाहर हो जाएंगे और टारगेट प्रॉफिट रख ले हमने एक परसेंट का। एक सेकेंड, हाँ, डेली साइकिल देखिए हमारा एक रहा और ये दिसंबर 2023 से लेकर के मार्च 2024 तक का एक बैक टेस्ट करेंगे, देखेंगे क्या रिजल्ट आ रहा है। तो यहाँ पर मैंने नॉर्मली Nifty स्ट्रेटेजी का नाम रख दिया, सेव एंड बैक टेस्ट करते हैं, देखते हैं क्या रिजल्ट हमें देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देख रहे हो तो यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है कि इस तरीके से काम करके हम मार्केट में साढ़े तीन परसेंट का रिटर्न कमा पाते तीन महीने के अंदर। अमूमन एक परसेंट की एवरेज मार्केट के अंदर आई महीने की। अब इसके ऊपर टैक्सेस वगैरह गवर्नमेंट के चार्जेस है वो भी लगेंगे, वो भी ऐड हो जाएंगे, तो ये रिटर्न और कम हो सकता है, ठीक है। अमूमन हमने दोस्तों ये कैलकुलेट कर लिया। अब एक काम करते हैं, अब इसको थोड़ा सा आ, चेंज करते हैं और चेंज करके हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं जरा देखिए, देखिएगा। लॉट्स पे बढ़ा देता हूँ, हंड्रेड कर देता हूँ, मैंने एक कर रखा है, बहुत कम करा हुआ है, फर्क कोई नहीं पड़ेगा, तीन परसेंट ही रिजल्ट आएगा। अब यहाँ पर देखिए हमने एम आई एस लगा रखा है, बात समझ रहे हैं, एम आई एस। अब इस एम आई एस को हटा करके हम एक काम करते हैं, सी एन सी नॉर्मल करते हैं। हम ये कह रहे हैं कि जी हम साढ़े छः, सबसे पहले टाइम की बाउंडेशन हटा रहे हैं, भी समय हटाएंगे साढ़े छः घंटे का नहीं, भी हमें थोड़ा समय दो, हो सकता है हमें पूरा प्रॉफिट आना हो लेकिन वो पूरा प्रॉफिट नहीं मिल पाया समय की वजह से, तो हम तो पूरा एक परसेंट लेंगे। उस हिसाब से अगर हम देखें तो क्या आ, रिजल्ट बेटर होता है या नहीं होता। सबसे पहले टाइम की बाउंडेशन हटाइए, ठीक है। जब हम टाइम की बाउंडेशन दोस्तों हटा रहे हैं, अब हमारा साढ़े तीन परसेंट से रिजल्ट बढ़ करके साढ़े बारह परसेंट हो गया। तो बात समझ रहे हैं, जितनी ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस हम हटाएंगे उतना रिजल्ट थोड़ा सा बेटर होगा। तो हमने क्या करा, यहाँ देखिए, अब यहाँ पर सत्रह विन है, अठारह लॉस में गए हैं, ये आपको दिख रहा है। अब एक काम करते हैं और एक चीज करते हैं, अब एक काम करते हैं, हम स्टॉप लॉस की बाउंडेशन भी हटाते हैं। हम कहते हैं जी हमें स्टॉप लॉस लेना ही नहीं, हमें तो एक परसेंट जब मार्केट बढ़ेगा तब हम अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने क्या करा, स्टॉप लॉस लगा दिया 99% का, यानी जब Nifty 99% गिर जाएगा तब हम बेचेंगे। स्टॉप लॉस जो हिट ही नहीं होगा ऑब्वियसली 99% Nifty गिरना तो मतलब पूरी मार्केट ही डिस्ट्रॉय हो जाएगी जब तक तो। तो बात समझ रहे, एक परसेंट प्रॉफिट। अब देखते हैं, अब जो रिजल्ट है वो साढ़े बारह परसेंट से बढ़ करके साढ़े अठारह परसेंट हो गया। तो जैसे जैसे हमने बाउंडेशंस हटाई, चीजें बहुत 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 बेहतर हो गई, साढ़े तीन परसेंट से साढ़े अठारह percent. That's why reason intraday trading थोड़ी सी टिपिकल हो जाती है। और अमूमन जो मार्केट के अंदर लोग आते हैं, देखिए इंट्राडे की बहुत सारी strategies है, ऑप्शन सेलिंग की एक्सपायरी strategies है जो होगी इंट्राडे पे, बहुत सारे रूल रेगुलेशंस है। लेकिन हम अमूमन जब हम न्यू बिगनर्स की बात करें, जो मार्केट में नया नया आता है, उसको ना ऑप्शंस पता होता है ना फ्यूचर्स पता होता है, वो इंट्राडे से अट्रैक्ट होकर के आता है और नॉर्मली वो इंट्राडे के, के अंदर स्टॉक्स लेता है और उसी के अंदर प्रॉफिट बुकिंग करने की सोचता है। लेकिन अगर वो टाइम की बाउंडेशन हटाते तो रिजल्ट और बेटर होंगे। और टाइम की बाउंडेशन के साथ अगर वो स्टॉप टाइमिंग भी ना करे मार्केट को कि भाई जब बढ़ेगा तब बेचेंगे, दैट्स इट, स्टॉप लॉस तो लेंगे ही नहीं, तो रिजल्ट और बेटर हो जाते हैं। तो देख रहे हो तीन महीने में अठारह परसेंट, वेरी डिसेंट profits. अगर हम इसको कॉन्टिन्यूसली देखें, क्या ये हमें सिर्फ इस तीन महीनों में मिला, ये दिसंबर और मार्च में मिला, उससे पहले नहीं मिला? एक बार देखते हैं, ठीक है। हम सितंबर से देखते हैं कि क्या ये पैसा बना नहीं बना। छत्तीस परसेंट का रिटर्न तीन महीनों में, कब से लेकर सितंबर 2023 से लेकर के नवंबर 2023 तक। फिर तीन महीने और कम करते हैं, फिर देखते क्या रहा। अब देखिए एक जून से लेकर 29 अगस्त तक 21% का रिटर्न, सारे के सारे हिट हो गए। उसके बाद देखते हैं यहां कैलकुलेट करते क्या हुआ, 9% का रिटर्न। तो इस तरीके से दोस्तों जब मैं पूरे साल का यहाँ पर चेकआउट करता हूँ तो मुझे बहुत ही रेयर ही कोई क्वार्टर मिल रहा है जिसके अंदर लॉस होगा। लेकिन हमने देखा है कि कोरोना वायरस के टाइम पर मार्केट 40-50% नीचे गिर गया था, 2008 में भी गिर गया था, बीच में भी क्राइसिस आए थे उस समय भी मार्केट गिर गया था। उस समय क्या होगा? तो मेन दोस्तों प्रॉब्लम तब की है जब हम मार्केट की टाइमिंग भी नहीं कर रहे, टाइम बाउंडेशन भी हटा रहे हैं, तो कोई ना कोई कभी ना कभी ऐसा समय जरूर आएगा जब मार्केट क्रैश करेगा और जो पैसा आपने लगाया हुआ है वो 40, 50, 60% अगर Nifty के अंदर ही ट्रेड करते हैं तो वो डाउन हो जाएगा। तो उस केस में क्या होगा? तो उस केस में आपको जरूरत पड़ेगी आपको और फंड लगाने की, तब जाकर के आप मार्केट में काम कर पाओगे। तो बेसिकली जब हम मार्केट में नए आते हैं, अगर आपको मार्केट में टाइमिंग नहीं करना, इंट्राडे में पैसा कमाना है, तो आपको बहुत बार ऐसे तरीके मिलेंगे कि इंट्राडे में ही आपके प्रॉफिट बुकिंग्स हो जाएंगी। लेकिन बहुत बार ऐसा होगा कि इंट्राडे में प्रॉफिट बुकिंग ना होकर के आप थोड़ा सा समय दे दो उसको, फिर आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। तो ये हो गया इन्वेस्टमेंट कम ट्रेडिंग।
अब जैसे कि हमने बहुत पहले बात करी थी zero stop loss ETF trading की, ये आई बटन में मैं आपको लिंक दे रहा हूँ, आप देख सकते हो उस video को, उसमें भी कुछ ऐसा ही था। तो ये काम आप इंट्राडे बेस भी कर सकते हो, इंट्राडे में भी आपके बहुत सारे प्रॉफिट बुक्स हो जाएंगे, नहीं हो रहे थोड़ा एक्सटेंड कर सकते हो, लेकिन ये काम के अंदर हमेशा रिस्क रहेगा। रिस्क मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, रिस्क क्या है, यही रिस्क है। मार्केट इफ बाई चांस कभी पैनिक में जाती है, कभी बहुत ज़्यादा तेज़ी से कहीं ना कहीं गिर जाती है, तो उस समय आपको प्रॉब्लम्स हो सकती है। तो उससे निदान पाने के लिए बस यही है कि आपके पास एक एक्सेस पैसा होना चाहिए कि नीचे के लेवल पे भी लगा करके मार्केट के अंदर छोड़ दो। आपको होगा कि एक साल लग जाएगा, डेढ़ साल लग जाएगा, दो साल लग जाएगा, लेकिन कभी ना कभी मार्केट ऊपर आएगी तो आपका पैसा काफ़ी अच्छा बना कर देगी और नीचे के लेवल पर जो आपने खरीदा होगा उसके अंदर तगड़ा पैसा बनेगा। लेकिन ये सारी चीज़ आप तभी कर सकते हो जब आपके लिए मार्केट का माइंडसेट डेवलप करा हुआ हो। और कोई भी इन्वेस्टमेंट, बड़ी इन्वेस्टमेंट मार्केट के अंदर बिल्कुल ना करे। इतना पैसा मार्केट में कभी ना लगाए कि अगर वो जीरो हो जाए तो आप फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा इंपैक्ट हो जाए उसके अंदर, तो ऐसा बिल्कुल ना करें। और मार्केट में जो आप पैसा लगा रहे हो, पहले तो आप शुरुआती रूप में सिर्फ प्रैक्टिस के लिए लगाओ। ये जो भी मैंने आपको तरीका बताया है ये हाईली रिस्की तरीका। हाईली रिस्की क्यों है? जैसे कि मैंने आपको रिस्क बता दिया है, मार्केट क्रैश कर गया तो पैसा आपको क्रैश होगा ही होगा, कोई नहीं बचा सकता। लेकिन नीचे के लेवल पे अगर आप खरीदोगे तो आप काफ़ी एवरेज आउट पैसों को कर पाओगे। दूसरा, ये काम मैंने आपको बताया कि निफ्टी बीस के अंदर हम कर रहे हैं, यानी निफ्टी के etf में कर रहे हैं, और सारे etf भी अवेलेबल है मार्केट में, उसको भी पिक कर सकते हो, निफ्टी फिफ्टी के ETFs। लेकिन अगर आप किसी इंडिविजुअल स्टॉक में कर दोगे तो कंपनी ही पूरी कोलैप्स होगी, तो क्या कर सकते हैं? तो ये बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस है। तो मार्केट के अंदर अगर आप टाइम नहीं करना चाहते, रिस्क हमेशा रहेगा, लेकिन आपके पास एक मंथली इनकम या मंथली सोर्स हो, ऐसा होना चाहिए कि आप नीचे के लेवल पे भी दोस्तों बाय करके उसको एवरेज आउट कर सको। इस तरीके से दोस्तों तो किया जा सकता है, लेकिन कोई भी काम और रियल पैसा लगाने से पहले थोड़ा उसको प्रैक्टिस कर लो, कुछ महीने प्रैक्टिस कर लो, पेपर ट्रेड कर लो, थोड़ा सा पैसा लगा के ट्राई कर लो कि रियलिटी में वो कर रहा है या नहीं कर रहा। दूसरी बात, मान लेते हैं कि आपने दस हज़ार रुपये लगा करके इसमें इन्वेस्ट करा, अब दस पर दस हज़ार का एक परसेंट तो हुआ हंड्रेड रुपीज़, तो ये बहुत कम रकम हुई। इसमें कुछ टैक्सेस भी लग जाएंगे खरीदने बेचने के, तीस चालीस पचास रुपये तो उसमें लग जाएंगे, बचे कितने पचास रुपये। तो थोड़ा सा ज़्यादा पैसा हो, एक डिसेंट पैसा, तो मान लेते हैं कि पचास हज़ार रुपये से शुरुआत करेगी, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से हम एक बार ट्राई करेंगे, तो उसमें क्या होता है कि एक बार में आपको पाँच सौ रुपये के आसपास का प्रॉफिट होगा, तो एक डिसेंट प्रॉफिट है। तो बहुत कम पैसा भी नहीं लगा सकते कि सारे टैक्सेस एंड ब्रोकरेजेस और बाकी चीज़ों में चले जाए, तो एटलीस्ट ये चार सौ पाँच सौ रुपये तो होने ही चाहिए। तो इस चीज़ को भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। लेकिन फिर मैंने बोला हाईली रिस्की गेम है, पचास हज़ार रुपये, बीस हज़ार भी बच सकते हैं, पंद्रह हज़ार भी बच सकते हैं, लेकिन ये काफ़ी रिलैक्सफुल तरीका है काम करने का। तो मार्केट में पैसा लगा करके और एक्सेस पैसा आपके पास महीने में आ रहा है उसको और ऐड करते रहो, और ये वन वन परसेंट का टारगेट भी रख सकते हो, टू परसेंट का भी टारगेट रख सकते हो। इस video को बनाने का बेसिकली मेन मोटिव यही था कि जब आप मार्केट में टाइमिंग करते हो तो क्या रिजल्ट आता है, टाइमिंग नहीं कर रहे तो क्या रिजल्ट आ रहा है, और टाइम की बाउंडेशन जब हटा रहे हो तो क्या रिजल्ट आ रहा है। तो उम्मीद करता हूं कि video आपको काफी हेल्प करेगी चीजों को समझने में। बाकी जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट video में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।